मदरसे का राजस्व शुल्क न जमा करने पर कुर्की करने पहुँची महिला तहसीलदार को काजी अब्दुल कलाम ने शहर का माहौल बिगाड़ने की धमकी दी है। मामला मध्य प्रदेश के देवास के नुसरत नगर में स्थित एक मदरसे का है, जहाँ राजस्व शुल्क एक दशमलव छाछठ लाख रुपए जमा नहीं करने पर कार्रवाई के लिए पहुँचे अधिकारियों को मौलवियों ने दबंगई दिखाते हुए वापस लौटा दिया। सोशल मीडिया पर इस घटना का पूरा वीडियो वायरल हो रहा है, जिसमें आप देख सकते हैं कि किस प्रकार महिला तहसीलदार बार बार वहाँ मौजूद मुस्लिम भीड़ लोगों से मामले को कलेक्टर से बात करने के लिए कह रही है। इसके बावजूद लोग उनकी बात को दरकिनार करते हुए उसे धमकी भरे नजर से देख रहे हैं। वीडियो में एक काजी कहता है कि आपको समझना चाहिए कि यह एक धार्मिक जगह है, जिस पर महिला अधिकारी कहती है कि मैं आपकी बात से सहमत हूँ, आप बस एक बार कलेक्टर से मिलाकर आ, मिलकर आ जाइए और मुझे एक फोन लगवा दीजिए। जिस पर वहां मौजूद एक दूसरा युवक कहता है कि चलो बब्बू भाई कर लेने दो बंद, अब हम भी सीधे धरने पर बैठेंगे, बुलाओ सबको, कर लो सील, हम भी देखते हैं, जाओ खबर करो सबको। वहीं एक मुस्लिम युवक महिला तहसीलदार पर भड़कते हुए कहता है कि आपको नहीं मालूम कि यह धार्मिक जगह है, आप यहाँ अचानक आ गईं, क्या आपका माहौल खराब करना चाहती हैं? तो आप किस तरह से यहाँ आ गईं? आपको यहाँ आने से पहले यहाँ के लोगों से बात करनी चाहिए थी। महिला अधिकारी बार बार उन्हें समझाने की कोशिश करती है कि इसमें माहौल खराब करने वाली कौन सी बात है, लेकिन मुस्लिम भीड़ उसकी एक बात भी सुनने से को तैयार नहीं थी। ऊपर से लोग उसी पर चीखते हुए दिखाई दे रहे हैं। उनकी दबंगई को देखते हुए महिला अधिकारी अपने पूरे अपने अमले के साथ वहां से लौट आती लौट जाती है। दैनिक भास्कर रिपोर्ट के अनुसार देवास के नुसरत नगर में बने मदरसे का शैक्षणिक डायवर्सन कराया गया, लेकिन तेरह दो हजार तेरह दो हजार चौदह से टैक्स जमा नहीं किया गया। मामले को लेकर मदरसे की संचालित करने वाले को लगभग चार पाँच हजार नोटिस भी दिया गया, लेकिन उन पर किसी भी नोटिस का कोई फर्क नहीं पड़ा। मदरसे के इस रवैये को देखते हुए शनिवार को तहसीलदार पूनम तोमर राजस्व अमले के साथ मदरसे को सील करने पहुंची थी, जिस पर बौखलाए वहां के लोग अधिकारियों से ही दबंगई दिखाते और उन्हें धमकाने लगे। कुर्की करने पहुंची टीम ने उनसे सांकेतिक रूप से एक ही कमरा सील करने की बात कही, लेकिन नाराज काजी अब्दुल कलाम ने यह कह दिया कि इस कार्रवाई से शहर का माहौल बिगड़ने में देर नहीं होगी। घटनाक्रम की पूरी जानकारी महिला तहसीलदार पूनम तोमर ने वरिष्ठ अधिकारियों को दी, दे दी है, जिसके आधार पर आगे की कार्रवाई की जाएगी।